नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सारे लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपनी तैयारी जबरदस्त तरीके से कर रहे होंगे। प्यारे दोस्तों, आज जैसा कि आपको पता है एक नया बैच स्टार्ट हुआ है जिसका नाम है रैंकर्स बैच। और इस रैंकर्स बैच में आप सारे दोस्तों को बहुत अच्छे से पता है कि ssc के जितने भी एग्जाम इसमें, चाहे वो cgl हो, चाहे वो chsl हो, चाहे वो सीपीओ हो, एमटीएस हो या फिर जीडी हो, वो सारे का सारा एग्जाम इंक्लूड करके ये बैच आपका स्टार्ट किया गया है, जिसमें सारे ही एग्जाम के लिए आपको बहुत बेहतरीन तरीके से पढ़ाया जाएगा। सभी को नमस्कार, गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप सब एक बार फटाफट बताइए। और आशा करता हूं कि मेरी ऑडियो और वीडियो आप तक क्लियर आ रही होगी। बता दो ऑडियो और वीडियो क्लियर है भाई? तो आज ये पहली क्लास है इंट्रोडक्शन की क्लास, जिसमें हम बात करेंगे कि किस किस एग्जाम की तैयारी, जैसे कि आपको सारे, जब आपको ये लिख दिया गया है कि ssc के सारे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, तो हाँ बेशक ये सारे ही एग्जाम के लिए बेहद ज्यादा इंपॉर्टेंट पूरा का पूरा आपका सेशन और पूरा का पूरा ये बैच है। तो आशा करता हूं जितने भी दोस्त अपने होंगे वो सारे के सारे दोस्त बहुत ही बेहतरीन तरीके से, बहुत दिन से इंतजार भी कर रहे थे और बहुत ही बेहतरीन तरीके से इस पूरा का पूरा बैच को ज्वाइन करेंगे और बहुत अच्छे से अपने एग्जाम को क्लियर करने के लिए थोड़ा सा जो पाथ होता है ना उसको बेहतरीन बनाएंगे, अपना मार्ग अच्छे से बनाएंगे। ठीक है भाई, सभी को नमस्कार, गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप सब एक बार फटाफट बताइए। तो आज इंट्रोडक्शन की क्लास है दोस्तों, और इंट्रोडक्शन की क्लास में सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि हम किस किस एग्जाम को कवर अप कर सकते हैं इस आ, पूरे के पूरे बैच से, कौन कौन से एग्जाम जिसको आप बहुत ही आराम से बहुत ही बेहतरीन तरीके से दे सकते हैं। और दूसरी बात यह भी है कि हम इसमें पढ़ने क्या क्या वाले हैं, हमारा सिलेबस क्या क्या है, और उन सिलेबस के बारे में डिस्कस करेंगे और उसके बाद से हम टॉपिक स्टार्ट करेंगे। तो आशा करता हूं कि सारे लोगों को मेरी ऑडियो और वीडियो क्लियर आ रही होगी। एक बार अगर ऑडियो और वीडियो क्लियर है तो मुझे कमेंट करके बता दीजिए। हम स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। सभी को नमस्कार, बहुत मिस किया मैंने भी आप लोगों को, है ना, तो अब वापिस आ चुका हूं, ठीक है। तो एक बार सारे के सारे दोस्तों को भी बता देना वापसी हो चुकी है मेरी, ठीक है भाई। चलो ठीक है, स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। आज जो है इंट्रोडक्शन की क्लास है और इस इंट्रोडक्शन की क्लास में दोस्तों हम ssc के सारे ही एग्जाम को कवर अप करने की कोशिश करेंगे इस पूरे के पूरे बैच में, ठीक है भाई। चाहे वो ssc का cgl का एग्जाम हो, चाहे वो chsl का एग्जाम हो, चाहे वो सीपीओ का एग्जाम हो, चाहे वो एमटीएस का एग्जाम हो, चाहे वो स्टेनोग्राफर का एग्जाम हो, है ना, चाहे वो SSC जीडी का एग्जाम हो, इन सारे के सारे एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये आपके लिए बैच। और सारे का सारा सिलेबस आपको इस पूरे के पूरे जो भी एग्जाम होते हैं उन सारे एग्जाम का जो भी सिलेबस है वो इस पूरे के पूरे आपके सेशन में इंक्लूड किया जाएगा। ठीक है भाई, चलो तो एक बार हम नजर डाल लेते हैं जरा हमारे सिलेबस पे कि हमारा सिलेबस क्या है और क्या-क्या चीजें हमें पढ़नी होती हैं उसके बारे में नजर डाल के देखते हैं। हमें जो भी पढ़ना है सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है अल्फाबेट से रिलेटेड जो टॉपिक होते हैं, जैसे coding decoding, pair formation, letter series, alphabetical series, word formation, dictionary और लॉजिकल सीक्वेंस ऑफ सीरीज। ये पूरा का पूरा पार्ट अल्फाबेट से रिलेटेड है। ठीक है भाई, और सबसे इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है अल्फाबेट से रिलेटेड। ठीक है भाई, उसके बाद से आपके सामने नंबर सीरीज एक टॉपिक आएगा और मिसिंग नंबर आएगा। ये नंबर से रिलेटेड टॉपिक है। ठीक है भाई, ये नंबर्स से रिलेटेड टॉपिक है, तो ये भी आपके लिए बेहद ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एनालॉजी में भी नंबर्स, लेटर्स और वर्ड्स तीनों का इस्तेमाल किया जाता है। ऐसे ही क्लासिफिकेशन में, क्लासिफिकेशन को हम ऑड वन आउट भी बोलते हैं। ठीक है, यहां क्लासिफिकेशन में भी लेटर्स, नंबर्स और वर्ड्स तीनों का, तीनों प्रकार के सवाल आपसे पूछे जाते हैं। ठीक है, उसके बाद से कोडेड इक्वेशन सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है कोडेड इक्वेशन। और आपने अगर रिसेंटली एग्जाम देखा हो तो दो से तीन सवाल इस कोडेड इक्वेशन टॉपिक से आपके एग्जाम में आ रहे हैं, तो इसको भी पढ़ेंगे, इसकी प्रैक्टिस सबसे ज्यादा करेंगे क्योंकि इसमें पढ़ने लायक कुछ भी नहीं है। प्रैक्टिस बहुत ही बेहतरीन तरीके से आपको इसलिए करना पड़ेगा क्योंकि इसमें आपको इक्वेशन को क्या करना होता है, बैलेंस करना होता है या इक्वेशन की वैल्यू बतानी होती है। तो जितनी बेहतर आपकी कैलकुलेशन होगी उतनी बेहतर तरीके से आप इस सवाल का आंसर दे पाएंगे। उसके बाद डाइस से सवाल पूछे जाएंगे आपके एग्जाम में। क्यूब एंड क्यूबॉइड से सवाल पूछे नहीं जाते, लेकिन आपके सिलेबस में है तो पढ़ेंगे हम ये भी क्यूब एंड क्यूबॉइड से। Counting of figure most important है, है ना, जो आकृतियों की गिनती होती है जिसमें ट्रायंगल हम गिनते हैं, स्क्वायर गिनते हैं, रेक्टेंगल गिनते हैं, स्ट्रेट लाइन गिनते हैं, इन सारी चीजों के बारे में बात करेंगे। और उसके बाद ब्लड रिलेशंस के बारे में बात करेंगे। ठीक है, उसके बाद कैलेंडर के बारे में बात करेंगे। क्लॉक आपके सिलेबस में नहीं है फिर भी हम इसको पढ़ेंगे, सॉरी आपके सिलेबस में है लेकिन एग्जाम में नहीं आता, फिर भी हम इस क्लॉक के बारे में पढ़ेंगे। डायरेक्शन एंड डिस्टेंस के बारे में पढ़ेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है डायरेक्शन एंड डिस्टेंस। फिर सिलॉक्स और फिर रैंकिंग। रैंकिंग के बाद sitting arrangement, puzzle, Venn diagram और वर्ड बेस्ड प्रॉब्लम्स। ये आपके जो वर्बल reasoning है उसका ये सिलेबस है। ठीक है भाई, नॉन वर्बल reasoning में अगर आ जाए तो हमें पढ़ना है mirror, water image, paper cutting and folding पढ़ना है, एम्बेडेड फिगर पढ़ना है, कंप्लीशन ऑफ फिगर पढ़ना है, फिगर सीरीज पढ़ना है और ग्रुपिंग ऑफ फिगर पढ़ना है। ये छह पार्ट आपको नॉन वर्बल reasoning में पढ़ना है। और लॉजिकल reasoning की अगर बात करें, खासकर SSC cgl वाले लोग, उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है statement conclusion, statement assumption, statement argument. आपने SSC के मेंस में देखा होगा स्टेटमेंट एंड आर्ग्यूमेंट से क्वेश्चन आए हैं एग्जाम में। स्टेटमेंट कोर्स ऑफ एक्शन के बारे में भी बात करेंगे और कॉज एंड इफेक्ट के बारे में भी बात करेंगे। तो ये लॉजिकल reasoning का आपका सिलेबस है। तो ये कंप्लीट सिलेबस को हम कवर अप करने वाले हैं दोस्तों इस क्लास में, और आशा करता हूं कि आप सारे लोग बहुत ही बेहतरीन तरीके से तैयार होंगे। ठीक है भाई, तो हम डायरेक्ट हम टॉपिक स्टार्ट करते हैं, एक टॉपिक से लेके चलते हैं। ठीक है भाई, और सबसे पहले हम पढ़ेंगे कैसे तो उसे समझ लीजिएगा कि अपने पढ़ने का तरीका क्या होगा कि अगर हम कोई भी टॉपिक स्टार्ट करेंगे तो सबसे पहले हम उस टॉपिक के बारे में बेसिक बातें करेंगे, उस टॉपिक की बेसिक्स पढ़ने पढ़ने पढ़ेंगे सबसे पहले, और बेसिक के बाद हम उससे रिलेटेड क्वेश्चंस करेंगे, और उसके बाद प्रीवियस ईयर के जो भी क्वेश्चन आए हैं वो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। तो हम जो भी अपनी क्लास है वो तीन पार्ट में डिवाइड करेंगे। सबसे पहले बेसिक पढ़ेंगे, बेसिक से ही मैं आपको क्वेश्चन करवाऊंगा, क्वेश्चन कैसे कैसे सॉल्व करेंगे, और जब आप क्वेश्चन सॉल्व कर लेंगे तो अंतिम में उससे रिलेटेड जितने भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस आ चुके हैं आपके एग्जाम में जो बहुत इंपॉर्टेंट है, उन क्वेश्चंस को भी हमें सॉल्व करना है। ठीक है भैया, तो स्टार्ट किया जाए आज का सेशन। फटाफट बताओ जरा, आज का सेशन स्टार्ट किया जाए। देखो आज का सेशन स्टार्ट करते हैं और पहला टॉपिक हम लेते हैं दोस्तों डायरेक्शन एंड डिस्टेंस। पहला टॉपिक क्या लेंगे? Direction and distance. Hindi में हम इसको बोलते हैं दिशा एवं दूरी। ठीक है भाई, दिशा एवं दूरी। और इस डायरेक्शन एंड डिस्टेंस के सबसे पहले बेसिक पोर्शन के बारे में बातचीत करेंगे कि इसमें बेसिक क्या होता है। ठीक है भाई, तो स्टार्ट करते हैं। आप सारे दोस्तों को यह बहुत अच्छे से पता है मेरे प्यारे दोस्तों कि डायरेक्शन होते कितने हैं। सिर्फ चार प्रकार के डायरेक्शन होते हैं, सिर्फ चार प्रकार के डायरेक्शन जो आप बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं। और वो चार प्रकार के डायरेक्शन कौन कौन से होते हैं? आप कहोगे सर एक होता है नॉर्थ, ये सबको पता होगा, एक होता है उत्तर, उसके बाद होता है ईस्ट पूर्व, ठीक है भाई, उसके बाद होता है साउथ दक्षिण, और उसके बाद एक और डायरेक्शन है जिसको हम बोलते हैं वेस्ट पश्चिम। ठीक है भाई, ये चार हमारे पास डायरेक्शन में मुख्य दिशाएं होती हैं जिसको हम बोलते हैं प्राइम डायरेक्शंस, मुख्य दिशाएं। और मुख्य दिशाएं कितनी होती है? नॉर्थ, साउथ, ईस्ट और वेस्ट। सिर्फ चार प्रकार के ही हमारे पास प्राइम डायरेक्शंस होते हैं। और जब भी दो डायरेक्शन के बीच में अगर आपको एंगल ना दिया जाए, जैसे मान लो मैं सिंपल आपसे ये कह रहा हूं कि मैं नॉर्थ डायरेक्शन में जा रहा हूं और नॉर्थ में जाते हुए अपने दाहिने मुड़ गया, क्या मैंने कोई एंगल बोला क्या? क्या मैंने कोई भी एंगल बोला आपसे कि मैं नॉर्थ डायरेक्शन में जाते हुए अपने दाहिने मुड़ गया या अपने बाएं मुड़ गया? मैंने अगर कोई एंगल नहीं बोला है तो हमेशा जो मूवमेंट होती है दोस्तों वो मूवमेंट होती है 90 डिग्री की। हमेशा मूवमेंट कितने डिग्री की होती है? 90 डिग्री की। मतलब दो प्राइम डायरेक्शन के बीच में अगर एंगल ना दिया जाए तो हमेशा उनके बीच में कितने डिग्री का एंगल होता है? 90 डिग्री का।
और अगर 90 90 90 90 इन सबको हम मिला दें तो ये कितने डिग्री का एंगल हो गया? आप कहोगे सर 360 डिग्री का एंगल हो गया। और 360 डिग्री का एंगल किसका होता है? सर्किल का होता है। तो हमने प्रूफ कर दिया कि पृथ्वी सर्कुलर है, हमने प्रूफ कर दिया पृथ्वी सर्कुलर है। लेकिन क्या पृथ्वी सर्कुलर है? आप मुझे बताइए क्या पृथ्वी सर्कुलर है? शेप ऑफ अर्थ क्या है बताओ फटाफट। शेप ऑफ अर्थ क्या होता है? अर्थ की शेप कैसी होती है? तो आप कहोगे सर अर्थ की शेप होती है जियोइड शेप। कैसी शेप होती है? Geoid shape. हिंदी में भी इसको जियोइड बोलते हैं। ये आपके एग्जाम में एक बार पूछा गया क्वेश्चन है कि शेप ऑफ अर्थ क्या है। आपका स्फीयर भी था, एलिप्स भी था, है ना, ये सारे आप जो टिक आउट करते हैं वो सारा ऑप्शन था, एक अंतिम में ऑप्शन जियोइड था। तो अपने क्वेश्चन का सही आंसर जियोइड होगा। जियोइड शेप की पृथ्वी है, और अगर पृथ्वी जियोइड शेप की है तो हर दो प्राइम डायरेक्शन के बीच में कंफर्म है कि 90 डिग्री का एंगल नहीं बनेगा। मतलब बन भी सकता है और नहीं भी बन सकता है, लेकिन बन भी सकता है नहीं भी बन सकता है, अगर पॉसिबिलिटी है तो हमने तो यहां कंफर्म बोला कि दो प्राइम डायरेक्शन के बीच में 90 डिग्री का एंगल लेंगे। ऐसा क्यों कंफर्म बोल दिया हमने? क्योंकि ध्यान रखिएगा हमें आगे चल के डिस्टेंस निकालना है। हमें आगे चल के क्या निकालना होता है कि दो बिंदुओं के बीच में डिस्टेंस निकालना होता है, और उस डिस्टेंस को निकालने के लिए हम एक थ्योरम का इस्तेमाल करते हैं जिसका नाम है पाइथागोरस थ्योरम। और पाइथागोरस थ्योरम की एक कंडीशन होती है दोस्तों कि उसका एक एंगल 90 डिग्री का होना ही चाहिए। ठीक है भाई, सारे दोस्तों ने पाइथागोरस थ्योरम पढ़ा होगा, और उन पाइथागोरस थ्योरम की एक कंडीशन क्या होती है कि उसका एक एंगल कितने डिग्री का होना चाहिए? 90 डिग्री का होना ही चाहिए। अगर 90 डिग्री का एंगल होना चाहिए, इसीलिए मैंने कहा था कि दो प्राइम डायरेक्शन के बीच में हमेशा कितने डिग्री का एंगल लेंगे? 90 डिग्री का एंगल लेंगे। ठीक है भाई, अब आ जाओ जरा, चार और डायरेक्शन होते हैं जिनको हम बोलते हैं सब डायरेक्शन या फिर हम बोलते हैं कार्डिनल डायरेक्शन। चार और डायरेक्शन होते हैं जिनको हम क्या बोलते हैं? सब डायरेक्शन बोलते हैं या फिर हम बोलते हैं कार्डिनल डायरेक्शन। ठीक है भाई, उप दिशाएं हिंदी में बोलते हैं उसको, उप दिशाएं। और उप दिशाएं हमारे पास कितनी होती है ये सारे दोस्त बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं कि उप दिशाएं किसको कहते हैं। ठीक है भाई, तो मैंने आपसे कहा कि नॉर्थ और ईस्ट के बीच के डायरेक्शन को हम क्या कहते हैं? North east. साउथ और ईस्ट के बीच के डायरेक्शन को हम क्या कहते हैं? South east. साउथ और वेस्ट के बीच के डायरेक्शन को साउथ वेस्ट कहते हैं, और नॉर्थ और वेस्ट के बीच के डायरेक्शन को क्या कहते हैं? North west. और ये north east, south east, south west और नॉर्थ वेस्ट, ये क्या होता है हमारे पास? सब डायरेक्शन होती हैं, उप दिशाएं होती हैं। और जब भी प्राइम और सब डायरेक्शन के बीच में, जब भी प्राइम और सब डायरेक्शन के बीच में अगर आपको एंगल ना दिया जाए, जब भी प्राइम और सब डायरेक्शन के बीच में एंगल गिवन ना हो, तो हमेशा इसी 90 डिग्री को इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करते हैं।
इसी 90 डिग्री को क्या करते हैं, इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। और अगर इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन करेंगे तो इनके बीच में कितने कितने डिग्री का एंगल होता चले जाएगा, आप कहोगे सर 45 डिग्री ईच। मतलब प्राइम और सब डायरेक्शन के बीच में अगर एंगल गिवन ना हो तो हमेशा इनके बीच में एंगल हम कितने डिग्री का लेंगे, 45 डिग्री का। अगर सवाल में दे रखा हो तो उसके अकॉर्डिंग चलेंगे, लेकिन अगर सवाल में नहीं दे रखा हो तो प्राइम और सब डायरेक्शन के बीच में हमेशा एंगल कितने डिग्री का लेंगे, 45 डिग्री ईच। मतलब 90 डिग्री को इक्वल डिवाइड करेंगे, 45 पे कटेगा तो 45 डिग्री का एंगल लेंगे। ठीक है, अब मैंने कहा कि इसमें राइट और लेफ्ट घूमना बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। एक राइट घूमना और एक लेफ्ट घूमना। राइट हम हमेशा घूमते हैं क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, हमेशा किधर घूमेंगे, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, जिसको हम हिंदी में बोलते हैं दक्षिणावर्त दिशा। हिंदी में क्या बोलते हैं, दक्षिणावर्त दिशा। और लेफ्ट हम हमेशा घूमते हैं एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, जिसको हम हिंदी में बोलते हैं वामावर्त दिशा। तो हिंदी मीडियम वाले बहुत अच्छे तरीके से आप इस बात को हिंदी में ध्यान रखिएगा कि दक्षिणावर्त दिशा का मतलब होता है कि आप दक्षिण की तरफ ना घूमो, आप किधर घूमो, राइट घूमो। और वामावर्त होता है कि आपको लेफ्ट घूमना है, ठीक है, दाहिने और बाएं घूमना है। और अगर आप राइट और लेफ्ट डायरेक्शन में घूम गए और इस बात को सीख गए बहुत अच्छे तरीके से, तो ध्यान रखना 90% आपका टॉपिक खत्म हो जाएगा राइट और लेफ्ट के सीखने से। सिर्फ सिर्फ अगर राइट और लेफ्ट आप सीख लेते हैं तो 90% टॉपिक को आप बड़े आराम से खत्म कर पाएंगे। जैसे आपके सामने ये फिगर बनाया मैंने, ये नॉर्थ है, ये ईस्ट है, ये साउथ है और ये वेस्ट है। और मैंने आपसे कहा मेरे प्यारे दोस्तों कि आपको घड़ी के चलने की दिशा में क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव करना है। क्लॉकवाइज का मतलब क्या होता है, सबसे पहले आपने घड़ी बना लिया 12, 3, 6 और 9, तो घड़ी के चलने की दिशा कौन सी है, आप कहोगे सर घड़ी के चलने की दिशा ये वाली है। अगर घड़ी इस डायरेक्शन में चलती है तो क्लॉकवाइज और इसका उल्टा चलेगी तो एंटी क्लॉकवाइज। मैंने आपसे कहा मेरे प्यारे दोस्तों कि अगर मान लो किसी व्यक्ति का फेस नॉर्थ डायरेक्शन की तरफ है, अगर किसी व्यक्ति का मुंह उत्तर दिशा की ओर है और वो अपने दाहिने घूमता है, उसको घूमना इस डायरेक्शन में है, लेकिन क्या मैंने कोई एंगल बोला क्या? क्या मैंने कोई एंगल बोला? और अगर एंगल नहीं बोला तो हमेशा मूवमेंट कितने डिग्री की होगी, 90 डिग्री की। मतलब आप सीधा कह सकते हो कि नॉर्थ फेसिंग पर्सन, ये पॉइंट बहुत ध्यान से समझना, नॉर्थ फेसिंग पर्सन अगर अपने राइट मुड़ता है तो किधर जाता है, ईस्ट डायरेक्शन में। किधर जाता है भैया, ईस्ट डायरेक्शन में। ऐसे ही मैं कहूं कि अगर किसी व्यक्ति का फेस ईस्ट डायरेक्शन में है और वो अपने राइट मुड़ता है, अब मूवमेंट उसको कितने डिग्री की करनी है, 90 डिग्री की। क्यों? क्योंकि आपके पास कोई एंगल नहीं दिया गया है, ठीक है, तो हमेशा मूवमेंट 90 डिग्री की होगी। मतलब ईस्ट फेसिंग पर्सन अगर अपने राइट मुड़ेगा तो जाएगा किधर भैया, साउथ डायरेक्शन में। किधर जाएगा, साउथ डायरेक्शन में। ऐसे ही मैं आपसे कहूं कि अगर किसी व्यक्ति का मुंह साउथ डायरेक्शन में है और वो अपने राइट मुड़ता है तो किधर जाएगा? आप कहोगे अगर किसी व्यक्ति का मुंह साउथ डायरेक्शन में, राइट उसको इस डायरेक्शन में मुड़ना है, एंगल मैंने कोई बोला नहीं, हमेशा मूवमेंट कितने डिग्री की? 90 डिग्री की। मतलब साउथ फेसिंग पर्सन अगर अपने राइट मुड़ता है तो किधर जाएगा दोस्तों? वेस्ट डायरेक्शन में। और वेस्ट फेसिंग पर्सन अगर अपने राइट मुड़ता है, वेस्ट फेसिंग पर्सन अगर अपने राइट मुड़ता है तो किधर जाएगा? नॉर्थ डायरेक्शन में। और इसी को अगर सिंपल फॉर्म में मैं लिखने की कोशिश करूं, बहुत ध्यान से इस पॉइंट को देखना कि अगर इसी को बहुत सिंपल में लिखने की कोशिश करूं तो मैं कह सकता हूं कि अगर मैं राइट साइड की तरफ जाऊंगा तो एन के बाद ई आएगा, ई के बाद एस आएगा, एस के बाद डब्ल्यू आएगा, डब्ल्यू के बाद एन आएगा। कह सकते हैं ना कि अगर मुझे राइट साइड जाना है किधर से? नॉर्थ से, तो आपका सीक्वेंस ये होगा कि नॉर्थ से ईस्ट, ईस्ट से साउथ, साउथ से वेस्ट, वेस्ट से नॉर्थ। अगर मैं कह दूं नॉर्थ से बाईं ओर जाना है आपको, अगर मैं आपसे ये बोलूं कि नॉर्थ से बाईं ओर जाना है तो आप कहोगे सर इस डायरेक्शन में चल पड़ो, नॉर्थ से वेस्ट, वेस्ट से साउथ, साउथ से ईस्ट और ईस्ट से नॉर्थ की डायरेक्शन में आप चल पड़ेंगे। ठीक है भाई, क्लियर है? तो ये पॉइंट क्लियर है तो फटाफट बताओ एक बार, ये पॉइंट क्लियर है तो फटाफट बताइए। आयुष मिश्रा कह रहे हैं कि SSC जीडी की क्लास कंटिन्यू नहीं हो रही है सर reasoning की, आज से कंटिन्यू हो जाएगी दोस्त। मेरा हाथ टूट गया था, कलाई टूट गई थी, इसकी वजह से क्लासेस नहीं हो रही थी, आज से स्टार्ट हो जाएगी, टेंशन ना लीजिए। ठीक है, क्लियर हुआ भैया? फटाफट बताओ। चलो, अगर राइट घूमना आप सीख गए तो भैया लेफ्ट घूमना भी बड़े आराम से सीख सकते हैं, या फिर इसी बात को भी ध्यान रख सकते हैं तो आप लेफ्ट की तरीके से मुड़, लेफ्ट में मुड़ सकते हैं। जैसे आपके सामने ये एक फिगर बनाया मैंने और मुझे लेफ्ट मुड़ना है इस फिगर में, मुझे किधर मुड़ना है दोस्तों? लेफ्ट मुड़ना है। ठीक है, तो आपकी घड़ी तो सेम रहेगी, घड़ी तो बदलेगी नहीं। मैंने कहा कि अब आपको घड़ी के चलने की विपरीत दिशा में चलना है, मतलब एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में चलना है। अगर एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में चलना है दोस्तों तो अब आपको जाना है इस डायरेक्शन में। ठीक है, तो मैं आपसे कहूं कि अगर किसी व्यक्ति का नॉर्थ फेसिंग पर्सन है और वो अपने लेफ्ट मुड़ता है, लेफ्ट मुड़ता है इसका मतलब उसको क्या मुड़ना है? अपने बाईं ओर मुड़ना है। अगर बाईं ओर मुड़ना है और एंगल कुछ नहीं दिया गया तो हमेशा मूवमेंट 90 डिग्री, तो मैं ये कह सकता हूं कि नॉर्थ फेसिंग पर्सन अगर अपने लेफ्ट मुड़ता है तो किधर जाएगा? वेस्ट डायरेक्शन में जाएगा। हाँ या ना? अगर मान लो वेस्ट फेसिंग पर्सन है और अपने लेफ्ट मुड़ता है, वेस्ट फेसिंग पर्सन अगर अपने लेफ्ट मुड़ेगा तो किधर जाएगा दोस्तों? साउथ में जाएगा। साउथ फेसिंग पर्सन लेफ्ट मुड़ेगा तो किधर जाएगा?
ईस्ट में जाएगा और ईस्ट फेसिंग पर्सन अगर अपने लेफ्ट मुड़ेगा तो नॉर्थ में जाएगा। किधर जाएगा? नॉर्थ में। तो आप ये भी कह सकते हो कि अगर आपको लेफ्ट की मूवमेंट देखनी है तो एन डब्ल्यू एस ई एन, ठीक है, एन डब्ल्यू एस ई एन। और यहां से भी आप निकालोगे तो अगर नॉर्थ से आपको लेफ्ट में जाना है तो क्या आएगा? North N W S E N. तो आपको मिला जुला के इस पूरे के पूरे डायरेक्शन में एक ही बात याद रखनी है और वो बात मैं आगे लिख देता हूं आपको। आपको बस ये बात याद रखनी है, इसके बेस पे कोई भी मूवमेंट आप बड़े आराम से कर सकते हैं। इसके बेस पे कोई भी मूवमेंट आप बड़े आराम से कर पाएंगे, ठीक है। N E S W N, अगर नॉर्थ से आप राइट साइड जाते हैं, राइट साइड जाते हैं तो भैया आप राइट की मूवमेंट कर रहे हैं, और नॉर्थ से अगर आप लेफ्ट साइड जाते हैं तो आप किधर की मूवमेंट कर रहे हैं? लेफ्ट की मूवमेंट कर रहे हैं। क्लियर है? अब इसी बेस पे बहुत सारे ऐसे सवाल आएंगे। देखो डायरेक्शन एंड डिस्टेंस टॉपिक में क्वेश्चंस बहुत सारे टाइप के आते हैं, लेकिन कॉन्सेप्ट और बेसिक जो है ना वो अभी जो मैंने बताया बस वही बेसिक है। उसके बाद बहुत सारे ऐसे टाइप आएंगे जिसमें आपको फिगर बनाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्वेश्चन का आंसर दे देंगे। लेकिन हां ध्यान रखिएगा कि ऐसा भी नहीं है कि आप डायरेक्शन एंड डिस्टेंस में topic, direction and distance topic में बिना फिगर बनाए क्वेश्चन का आंसर दे दें। कुछ सवाल ऐसे होंगे जहां पे आपको फिगर बनाने की जरूरत पड़ेगी, लेकिन ऐसे 80% सवाल आएंगे जिसमें आपको फिगर बनाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, सिर्फ आप इस स्टेटमेंट के बेस पे अपने क्वेश्चन का आंसर दे पाएंगे। ठीक है भैया, एक बार फटाफट बताइए क्या यहां तक क्लियर हो गया है? क्या यहां तक क्लियर हो गया है? फटाफट बताओ भाई। वॉकर कह रहे हैं मैं आज क्लास करने नहीं आया हूं, सर को दे। हाँ सर तो जैसे पाउडर और लिपस्टिक लगा के आए हैं, है कि नहीं? देखने आया हूं। देखो कितनी गंदी गंदी बातें करते हो तुम लोग, इतने दिनों बाद आया हूं तब भी आप अच्छी बातें नहीं कर रहे, बताओ। चलो अगर ये बात क्लियर है मेरे प्यारे दोस्तों तो हम स्टार्ट करते हैं आज का सेशन का पहला सवाल आपके सामने है। बिना ऑप्शन के मैं सवाल दूंगा आपको, है ना, ऑप्शन आपको नहीं दिया जाएगा, लेकिन आपको क्या करेंगे, आपको फिगर बनाना है। अगर आप पढ़, वाकई में पढ़ना पढ़ रहे हैं या तैयारी कर रहे हैं तो आपको घर में एक कॉपी पेन लेके बैठना है, फिगर बनाना, फिगर भी नहीं बनाना है, आपको सवाल का उत्तर बहुत ही बेहतरीन तरीके से खुद से निकाल के देना है, तुक्का नहीं मारना, जिसकी वजह से मैं क्या करता हूं आपको ऑप्शन नहीं देता हूं। ठीक है भैया, तो चलो पहला क्वेश्चन, पहले टाइप का क्वेश्चन आएगा जब एक व्यक्ति मल्टीपल टर्न करेगा, ठीक है, और व्यक्ति अगर मल्टीपल टर्न करेगा दोस्तों ध्यान रखना, तो इस मल्टीपल टर्न में भी दो प्रकार के सवाल आते हैं। इस मल्टीपल टर्न में भी दो प्रकार के सवाल आते हैं। जब आपको इनिशियल प्रारंभिक दिशा दी जाएगी, इनिशियल डायरेक्शन आपको क्या होगा, गिवन होगा, और फाइनल डायरेक्शन आपसे पूछा जाएगा, फाइनल डायरेक्शन आपसे पूछा जाएगा। और दूसरे टाइप का सवाल होगा जब आपको फाइनल डायरेक्शन दी जाएगी, फाइनल डायरेक्शन दी जाएगी और इनिशियल आपसे पूछा जाएगा। ठीक है भाई, तो दोनों प्रकार के सवाल करेंगे, लेकिन उस सवाल को करने के लिए आपको यह बात बहुत अच्छे तरीके से क्लियर होना चाहिए। एक छोटा सा पॉइंट है, बहुत ध्यान से समझिएगा। मान लीजिए ये कोई डायरेक्शन है, मुझे नहीं पता ये कौन सी डायरेक्शन है, मैं इस डायरेक्शन में चल रहा हूं। मान लीजिए कोई भी एक डायरेक्शन है, मैं इस डायरेक्शन में चल रहा हूं और इस डायरेक्शन में चलते हुए अगर मैं एक बार राइट मुड़ू तो मैं पूर्व दिशा में पहुंच गया, एक बार राइट मुड़ू तो मैं किधर पहुंच गया, पूर्व दिशा में, ईस्ट डायरेक्शन में। वापस मुझे उस सेम डायरेक्शन में जाने के लिए क्या करना पड़ेगा? आप कहोगे सर एक बार राइट मुड़े थे, एक बार लेफ्ट मुड़ जाओ, लेफ्ट मुड़ जाओगे, सेम डायरेक्शन में पहुंच जाओगे। अब दूसरी बात समझो, मान लो मुझे पता है कि ये डायरेक्शन है कि मैं नॉर्थ डायरेक्शन में जा रहा हूं और नॉर्थ डायरेक्शन में जाते हुए मैं एक बार अपने राइट मुड़ा और एक बार अपने लेफ्ट मुड़ा, बताओ मैं कौन सी डायरेक्शन में आ जाऊंगा? बताओ मैं कौन सी डायरेक्शन में आ जाऊंगा? मैं चल रहा था नॉर्थ डायरेक्शन में, नॉर्थ में चलते हुए एक बार दाहिने मुड़ा हूं, एक बार बाएं मुड़ा हूं, बताओ मैं कौन सी दिशा में हूं? आप कहोगे सेम उसी डायरेक्शन में आ जाओगे सर, नॉर्थ डायरेक्शन में। तो इन्हीं कॉन्सेप्ट का इस्तेमाल हम यहां पे करते हैं, बड़े ही ध्यान से समझिएगा। पहला सवाल मैं कराऊंगा, अगले सवाल का उत्तर आप बताओगे। देखो लिखा हुआ है, एक आदमी नॉर्थ डायरेक्शन में चलते हुए किधर चलता है? नॉर्थ में, उत्तर में। उत्तर में चलते हुए ग्यारह बार अपने दाहिने मुड़ता है दोस्तों, नौ बार अपने बाएं मुड़ता है। ठीक है, फिर कह रहा है ग्यारह बार अपने दाहिने मुड़ता है और दस बार अपने बाएं मुड़ता है। इसका मतलब उस पूरी जर्नी में वो व्यक्ति बाईस बार राइट मुड़ा है और उन्नीस बार लेफ्ट मुड़ा है। यही तो कह सकते हैं ना, क्योंकि एक बार ग्यारह बार राइट मुड़ा, फिर ग्यारह बार राइट मुड़ा, नौ बार लेफ्ट मुड़ा, फिर दस बार लेफ्ट मुड़ा। तो पूरी जर्नी में दोस्तों बाईस बार वो राइट मुड़ा है और उन्नीस बार किधर मुड़ा है, लेफ्ट मुड़ा है। अब मैं आपसे कहूं कि वही कॉन्सेप्ट लगा दो जो अभी मैंने आपको बताया। मैं किसी डायरेक्शन, नॉर्थ डायरेक्शन में जा रहा था, उत्तर दिशा में जा रहा था, उत्तर में जाते हुए मैं उन्नीस बार अपने राइट मुड़ जाऊं और उन्नीस बार अपने लेफ्ट मुड़ जाऊं, मैं कौन सी डायरेक्शन में आ जाऊंगा? बताओ कौन सी डायरेक्शन में आ जाऊंगा? उसी में आ जाऊंगा जिसमें मैं चल रहा था, क्योंकि इक्वल टाइम्स राइट और इक्वल टाइम्स लेफ्ट आपस में कैंसिल आउट हो जाएंगे। तो आप कहोगे कि सर इस बाईस में से उन्नीस तक तो कट गया, बचा गया आपके पास तीन बार राइट, और आपको तीन बार राइट मुड़ना है किधर से? नॉर्थ से। आपको एक तरीका पता है, यहां पे एक फॉर्मूला है N E S W N. North से आपको तीन बार राइट मुड़ना है। पहला राइट मुड़े तो ईस्ट में गए, दूसरा राइट मुड़े तो साउथ में गए, और तीसरा राइट मुड़े तो किधर गए? वेस्ट में गए। तो आपके क्वेश्चन का सीधा आंसर क्या आ गया? वेस्ट डायरेक्शन। बिना किसी फिगर को बनाए आप क्वेश्चन के उत्तर तक पहुंच गए हैं, और वो उत्तर क्या है? वेस्ट डायरेक्शन है। बताओ क्लियर हुआ? फटाफट बताइए क्लियर हुआ भाई? और अगर क्लियर हो गया तो सारे के सारे दोस्त एक बार अपने दोस्तों को बता दो भैया क्लास स्टार्ट हो चुकी है, है कि नहीं? अगर आप बताओगे नहीं तो कैसे काम चलेगा, लोगों को कैसे पता चलेगा? क्लास स्टार्ट हो चुकी है, एक बार फटाफट सारे के सारे दोस्तों को बता देना, और ये बात क्लियर है तो फटाफट बताइए।
ये बात क्लियर है ना? अगर ये बात क्लियर है तो चलो अगले सवाल का उत्तर निकालते हैं, देखते हैं कितने लोग अगले क्वेश्चन का आंसर दे पाते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, फटाफट करिए जरा इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा। इस सवाल का उत्तर क्या आने वाला है एक बार फटाफट बताइए भाई। <coughs> इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा? और सारे दोस्तों को सॉल्व करके आंसर देना है। अगर आप सॉल्व करके आंसर देंगे तो यकीन मानिए आपकी तैयारी बहुत ही बेहतरीन तरीके से चल रही होगी। अगर आप तुक्केबाजी करेंगे, तुक्का मारेंगे, एजम्पशन लगाएंगे, पूर्व धारणा लगाएंगे तो बिल्कुल ही गलत तरीका है। आपको एग्जैक्ट आंसर निकालना पड़ेगा भाई। एग्जाम में तो निकालना ही पड़ेगा। यहां पे तुक्का मारोगे तो यहां तुक्का मार के कौन सा आपको वर्ल्ड कप मिल जाएगा, है कि नहीं? एग्जाम में तो आंसर निकालना ही पड़ेगा सिलेक्शन के लिए। तो कोशिश करो कि एग्जाम की तैयारी आप यहीं पे कर लो। फटाफट बताओ इस सवाल का उत्तर क्या आने वाला है, करिए भाई, बोलो। बोला गया है कि एक आदमी पूरब दिशा में जाता है, किधर जाता है? सबसे पहले आपने उसे लिख लिया पूरब दिशा में। चलते हुए वो पंद्रह बार अपने राइट मुड़ता है, ठीक है भैया, फिर सत्रह बार अपने लेफ्ट मुड़ता है, फिर पंद्रह बार अपने राइट मुड़ता है और सोलह बार अपने लेफ्ट मुड़ता है। मिला जुला के भैया तीस बार राइट मुड़ता है और तैंतीस बार मुड़ता है लेफ्ट। अब आपको पता है कि सर तैंतीस से तीस, अगर मान लो तीस बार राइट मुड़ा है और तीस बार लेफ्ट मुड़ा है तो राइट और लेफ्ट तो कैंसिल आउट हो जाएगा। आप कहोगे सर तैंतीस में से तीस गया, बचा तीन, और डायरेक्शन ले लो बड़े वाले की, तीन बार लेफ्ट मुड़ना है। किधर मुड़ना है? तीन बार लेफ्ट। आपके पास एक फॉर्मूला है N E S W N, और इसके बाद एक बार और लिख दो क्योंकि N E S W N वापिस हो सकता है। अब आपने कहा कि सर ईस्ट से तीन बार लेफ्ट मुड़ना है, पहला लेफ्ट नॉर्थ में, दूसरा लेफ्ट वेस्ट में और तीसरा लेफ्ट साउथ में। कौन सी डायरेक्शन आ गई दोस्तों? साउथ डायरेक्शन आ गई। तो अपने क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा? दक्षिण दिशा, south direction is the correct answer. ढेर सारे दोस्तों का आंसर साउथ आया है, बहुत शानदार, बहुत बढ़िया, बहुत जबरदस्त। श्रीकांत, अमायरा, अनीशा, आलोक, आरसी, रुद्रा, राहुल, सभी का आंसर है साउथ। बहुत बढ़िया, बहुत शानदार, बहुत जबरदस्त। ठीक है भैया, क्लियर है? चलो इस क्वेश्चन का आंसर फिर बता दो, इस क्वेश्चन का आंसर बताओ एक बार फटाफट क्या आने वाला है, करिए ट्राई जरा, इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। तो अब आपको बिल्कुल क्लियर हो गया है कि अगर आपको इनिशियल डायरेक्शन मतलब प्रारंभिक दिशा दी जाए और फाइनल डायरेक्शन अंतिम दिशा पूछी जाए, अगर आपको प्रारंभिक दिशा दी जाए, अंतिम दिशा पूछी जाए, तो राइट और लेफ्ट काटिए, जो बच गया उसी के अकॉर्डिंग आप डायरेक्शन में मूव कर जाइए, वो आपको डायरेक्शन बता देगा कि आप कौन सी दिशा में जा रहे हैं। अब इसी का उल्टा अगला सवाल स्टार्ट करेंगे, जब आपको प्रारंभिक दिशा पूछी जाएगी और अंतिम दिशा दी जाएगी कि आप पहुंचे इस दिशा में हो, तो बताओ आपने स्टार्ट किस दिशा से किया था। इस सवाल के बाद वो सवाल पे आएंगे। आशा है कि आप इस क्वेश्चन का आंसर बहुत ही शानदार तरीके से दे पाएंगे। फटाफट बताइए। बोला गया एक आदमी साउथ डायरेक्शन में जा रहा था, साउथ डायरेक्शन में जाते हुए बारह बार अपने राइट मुड़ा है।
बारह बार अपने राइट मुड़ा है दोस्तों, चौदह बार लेफ्ट मुड़ा है, ठीक है। फिर सोलह बार राइट मुड़ा है और बीस बार लेफ्ट मुड़ा है। आपने कहा सर अट्ठाईस बार तो राइट मुड़ा और चौंतीस बार सर लेफ्ट मुड़ा। आपने कहा सर अट्ठाईस राइट से अट्ठाईस लेफ्ट कैंसिल, बचा कितना, छह बार लेफ्ट। अब आपको बहुत अच्छे से पता है एक बात कि आप किसी भी दिशा में जाते हुए चार बार राइट या चार बार लेफ्ट मूव कर जाओ, किसी भी दिशा में जा रहा हो, किसी भी दिशा में अगर आप जा रहे हो, वहां से चार बार आप दाहिने मुड़ जाओ या फिर चार बार आप बाएं मुड़ जाओ, तो आप सेम उसी दिशा में चले जाओगे। इसका मतलब यहां से आप चार बार चार माइनस भी कर सकते हैं, तो छह लेफ्ट में से आपने चार लेफ्ट को निकाल दिया क्योंकि वो डायरेक्शन को न्यूट्रल कर देगा, सेम डायरेक्शन में ले जाएगा। तो आपके पास बचा क्या, दो बार लेफ्ट। आपने यहां पे लिखा एक formula N E S W N, आपको साउथ से दो बार लेफ्ट मुड़ना है। साउथ से अगर आप दो बार लेफ्ट मुड़ोगे तो पहला लेफ्ट ईस्ट और दूसरा लेफ्ट नॉर्थ। तो वो किस डायरेक्शन में जा रहा था भैया, नॉर्थ डायरेक्शन में जा रहा है। किस डायरेक्शन में जा रहा है, नॉर्थ डायरेक्शन में, उत्तर दिशा में जा रहा है। और बहुत सारे ही दोस्तों का आंसर नॉर्थ आया है। बहुत बढ़िया, बहुत शानदार, बहुत जबरदस्त, बहुत ही बढ़िया। क्लियर है भाई? तो ये तो था कि जब आपको इनिशियल डायरेक्शन दी गई थी, फाइनल डायरेक्शन पूछा जा रहा था। अब की बार अगला जो कॉन्सेप्ट आएगा उसमें फाइनल डायरेक्शन दी जाएगी, इनिशियल पूछा जाएगा। तो उस टाइप के क्वेश्चन को बड़े ही आराम से सॉल्व कर पाएंगे, बहुत ही आराम से। देखो इस सवाल का उल्टा अगला सवाल है, इस सवाल का उल्टा क्या है, अगला सवाल है। तो हम डायरेक्शन को भी क्या कर देंगे, उल्टा कर देंगे, क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा। जैसे अगला क्वेश्चन आपके सामने है, ठीक है भाई, अगला क्वेश्चन आपके सामने बोला गया a man walking in some direction, एक व्यक्ति किसी दिशा में। अब मुझे दिशा नहीं पता है, ठीक है भैया, अब मुझे दिशा नहीं पता है। अगर दिशा नहीं पता है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, राइट और लेफ्ट काट देते हैं। अगर राइट और लेफ्ट काट देते हैं उसके बाद हम किसी निष्कर्ष पे पहुंच जाएंगे। बोला गया है कि सोलह बार राइट मुड़ा है, चौदह बार लेफ्ट मुड़ा है, ठीक है, फिर सोलह बार राइट मुड़ा है और तेरह बार लेफ्ट मुड़ा है। आपने कहा सर बत्तीस बार राइट मुड़ा और सत्ताईस बार लेफ्ट मुड़ा, तो सत्ताईस बार राइट से सत्ताईस बार लेफ्ट कट गया, बचा गया पांच बार राइट। पांच बार राइट में भी आप कहोगे सर चार राइट तो कट गया, बचा एक बार राइट। अब वो किसी दिशा में जा रहा था, बहुत ध्यान से समझना। मान लो मैं किसी दिशा में जा रहा हूं और इस दिशा में चलते हुए एक बार राइट मुड़ता हूं तो मैं किधर पहुंच जाता हूं, आपके सामने लिखा होगा वेस्ट डायरेक्शन में पहुंच जाता हूं। समझो कि अगर एक बार राइट आपके पास बचा हुआ है तो आप किसी दिशा में जा रहे थे, आपको नहीं पता ये कौन सी दिशा है, लेकिन इस दिशा में चलते हुए जब एक बार आप राइट मुड़ते हैं तो वेस्ट डायरेक्शन में पहुंच जाते हैं। वापस इसी दिशा में आने के लिए क्या करना पड़ेगा, आपको एक बार राइट की जगह एक बार लेफ्ट मुड़ना पड़ेगा। जितनी बार आपका राइट बचा है उतनी बार लेफ्ट कर दो, जितनी बार लेफ्ट बचा है उतनी बार राइट कर दो। किसमें, जब आपको क्या दिया गया हो, फाइनल डायरेक्शन दिया गया हो, इनिशियल पूछा जाए। फाइनल डायरेक्शन अगर दिया जाए, इनिशियल पूछा जाए, तो जो अंतिम में निकल के आएगा उसका उल्टा कर देंगे। एक राइट की जगह आपको क्या करना है, एक बार लेफ्ट करना है और सेम वही चीज लिखनी है, N E S W N. ठीक है भाई। अब वेस्ट से एक बार अगर लेफ्ट मुड़ोगे तो किधर जाओगे, साउथ में। इसका मतलब उस व्यक्ति ने स्टार्ट कहां से किया था, साउथ डायरेक्शन से, दक्षिण दिशा से स्टार्ट किया था। कहां से स्टार्ट किया था दोस्तों, दक्षिण दिशा से। बताओ कितने लोगों को क्लियर हुआ ये, कहां से स्टार्ट किया था, दक्षिण दिशा से स्टार्ट किया था। जो भी आपका बच जाए, जब भी आपको फाइनल दिशा दी जाए, जब भी आपको अंतिम दिशा दी जाए और प्रारंभिक पूछी जाए, तो जो भी अंतिम में बच जाए उसका उल्टा कर दो। एक राइट बचा था, एक राइट का उल्टा एक बार लेफ्ट होता है। ठीक है, अगर यहां दो बार लेफ्ट बचता तो इसका उल्टा दो बार राइट कर देते। क्लियर है भाई, क्लियर है। चलो अगला सवाल देखो जरा। अगला क्वेश्चन सेम है। आपसे बोला गया कि एक आदमी किसी दिशा में चलते हुए सत्रह बार दाहिने मुड़ता है, बाईस बार बाएं मुड़ता है, फिर बीस बार दाहिने मुड़ता है और बाईस बार बाएं मुड़ता है और पाता है कि वो उत्तर दिशा में जा रहा है, तो उसने स्टार्ट कहां से किया था, उसने स्टार्ट कहां से किया था। अब जरा देखो, आपने कहा कि सर सत्रह बार राइट मुड़ा है, बाईस बार लेफ्ट मुड़ा है, फिर बीस बार राइट मुड़ा है और बाईस बार लेफ्ट मुड़ा है, तो मिला जुला के सर सैंतीस बार राइट मुड़ गया और चौवालीस बार लेफ्ट मुड़ गया। अब आपको पता है कि चौवालीस राइट से चौवा, सॉरी सैंतीस राइट से सैंतीस लेफ्ट काटेंगे तो आपके पास बचेगा सात बार लेफ्ट, और अगर सात बार लेफ्ट में से चार लेफ्ट उड़ा दे तो बचेगा तीन बार लेफ्ट। अब तीन बार अंतिम में क्या बचा, तीन बार लेफ्ट, इसका उल्टा करो क्या आएगा, तीन बार राइट आएगा। उल्टा करने पे क्या आएगा दोस्तों, तीन बार राइट। आप तुरंत लिख दो तीन बार राइट मुड़ना था किधर से, नॉर्थ डायरेक्शन से। आपने N E S W N लिखा, नॉर्थ से पहला राइट, ईस्ट दूसरा राइट, वेस्ट और तीसरा राइट, सॉरी तीसरा दूसरा राइट साउथ और तीसरा राइट वेस्ट। तो आंसर क्या आएगा, वेस्ट डायरेक्शन, पश्चिम दिशा। आंसर क्या आएगा दोस्तों, वेस्ट डायरेक्शन, पश्चिम दिशा। बताओ क्लियर हुआ? अब क्लियर हुआ? जिसको भी कोई डाउट था अब क्लियर हुआ क्या? फटाफट बताइए, अब क्लियर हुआ? जिनको भी डाउट था वो उन लोगों का क्लियर हुआ क्या? बोलिए भाई, क्या कह रहे हो? चार बार कॉमन है राइट, चार बार कॉमन नहीं है। यहां पे आप क्या करोगे, सात बार लेफ्ट को अगर उसमें से सात लेफ्ट में से चार लेफ्ट बाहर निकाल दो और किसी भी दिशा में जाते हुए चार बार लेफ्ट मुड़ जाओ तो सेम उसी दिशा में पहुंच जाओगे। तो मैंने कहा कि जब भी आप किसी भी दिशा में चल रहे हो वहां से चार बार राइट मुड़ो या चार बार लेफ्ट मुड़ो, आप सेम उसी डायरेक्शन में आ जाते हो। तो इस सात बार लेफ्ट में से चार बार लेफ्ट को आपने हटा दिया तो बचा गया तीन बार लेफ्ट बच गया। और तीन बार लेफ्ट अगर किसी भी दिशा से जाते हैं, तीन बार लेफ्ट मुड़ते हैं, तीन बार राइट मुड़ते हैं, तो सेम उसी डायरेक्शन में तो पहुंच पाएंगे नहीं। इसका मतलब तीन बार लेफ्ट बचा है तो इसी तीन बार लेफ्ट को क्या करेंगे, इसका उल्टा कर देंगे, तीन बार राइट कर देंगे, आंसर आ जाएगा। ठीक है भाई, चौवालीस माइनस सैंतीस छह ले लिया था, बहुत खूंखार तरीके से आंसर दिया आप। चलो अगला सवाल जरा एक बार करके बताओ। अब आपको क्लियर हो गया होगा ये तरीका, एक बार फटाफट बताइए कि इस सवाल का उत्तर क्या आएगा। रुद्रा गेमिंग कह रहे हैं सर जी चैप्टर वाइज क्लास हो रहा है, ऐसा कोई भी सवाल मैंने दिखाया कि डायरेक्शन से अलग किसी और टॉपिक से हो, चैप्टर वाइज ही होगा प्यारे दोस्त, बिल्कुल परेशान ना हो। आपको पहले ही बताया गया है कि ये पूरा का पूरा बैच ही चैप्टर वाइज है और चैप्टर वाइज ही चलेगा। ठीक है, करिए जरा इस क्वेश्चन का आंसर करो फटाफट, क्या आएगा बोलो भाई, इस सवाल का उत्तर क्या आएगा। बोला गया कि एक आदमी किसी दिशा में चलते पचास बार राइट मुड़ता है, ठीक है, चालीस बार लेफ्ट मुड़ता है, फिर चालीस बार राइट मुड़ता है दोस्तों और चौवन बार लेफ्ट मुड़ता है। ठीक है, तो मिला जुला के नब्बे बार राइट मुड़ा और चौरानवे बार लेफ्ट मुड़ा। आपने कहा सर नब्बे राइट से नब्बे लेफ्ट कट गया, बचा चार बार लेफ्ट। और किसी भी दिशा में जाते हुए अगर आप चार बार लेफ्ट जाते हैं या फिर चार बार राइट जाते हैं तो आप सेम उसी डायरेक्शन में पहुंच जाते हैं। अंतिम दिशा साउथ दी गई है तो प्रारंभिक दिशा भी क्या होगी, साउथ डायरेक्शन ही होगी। प्रारंभिक दिशा भी क्या होगी, साउथ डायरेक्शन ही होगी। क्लियर है भाई? और देखो ये यार तुम जो है ना, जितनी एनर्जी से पढ़ाई जाती है उतनी एनर्जी से आप जो है ना दोस्तों को अपने बताते नहीं हो, बहुत दुख देता है, है कि नहीं? बताया करो भाई। चलो अगला क्वेश्चन देखो जरा ध्यान से। अब की बार जो क्वेश्चन आया है उसके लिए आपके सामने ऑप्शन है और ये दूसरे टाइप का क्वेश्चन है जहां पे आपको क्या किया गया है, लैंग्वेज में सवाल दिया गया है, राइट और लेफ्ट लैंग्वेज के बेस पे आपको काटना है। अब यहां पे बहुत सारे दोस्त क्या बनाएंगे, फिगर बनाने की कोशिश करेंगे और फिगर बना के आंसर देने की कोशिश करेंगे। ठीक है भाई, लेकिन ध्यान रखिएगा फिगर बना के अगर आप आंसर देते हैं तो उससे कोई भी फायदा नहीं होता है। ठीक है, फिगर बना के आंसर देंगे तो उससे कोई भी फायदा नहीं होगा, क्योंकि इस सवाल का आंसर बिना फिगर बनाए भी दिया जा सकता है। एक बार फटाफट बताइए इस सवाल का उत्तर क्या आएगा। बोलो भाई, इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा, फटाफट बताओ।
सर आपने बताया ना नहीं लगा सॉरी अब लगा दो
आया भाई, यही था ना, ये क्वेश्चन था। ठीक है, एक मिनट मैं पोल लगा रहा हूं भाई, पोल लगा देता हूं।
सर्च सर्च स्लाइड में यूट्यूब पर।
चलो भैया, पोल भी आ गया है आपका, आपकी डिमांड पे पोल भी आ चुका है। एक बार अब बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा। आपकी डिमांड पे पोल आ चुका है भैया, इस क्वेश्चन का आंसर बताओ क्या आने वाला है। ठीक है, देखो बोला गया है कि एक आदमी उत्तर दिशा में जाता है, किधर जाता है दोस्तों? नॉर्थ डायरेक्शन। ठीक है भाई, सबसे पहले आपको डायरेक्शन के सवाल को अंतिम लाइन पढ़नी है। सबसे पहले डायरेक्शन के क्वेश्चन में आपको क्या पढ़ना है? अंतिम लाइन पढ़नी है। अंतिम लाइन, अंतिम लाइन में क्या लिखा हुआ है? In which direction is he moving और फेसिंग। अब वह किस दिशा में जा रहा है या उसका मुंह किस दिशा में है। जब भी यहां पे एक डायरेक्शन को दूसरे डायरेक्शन से कंपेयर ना किया जाए, जब भी यहां पे एक डायरेक्शन को दूसरे डायरेक्शन से कंपेयर ना किया जाए, या ये आपके सवाल में ना लिखा गया हो कि इनिशियल से फाइनल की डायरेक्शन बताओ या फाइनल से इनिशियल की डायरेक्शन बताओ, और सिंपल आपसे पूछा गया हो कि किस दिशा में जा रहा है, उसके लिए आपको कभी भी फिगर बनाने की जरूरत नहीं पड़ती है। ठीक है, राइट और लेफ्ट काट के आंसर दे सकते हैं। बोला गया कि नॉर्थ डायरेक्शन में जा रहा है, 100 मीटर चलता है और अपने दाहिने मुड़ता है, 100 मीटर चलता है और अपने दाहिने मुड़ता है, और 50 मीटर चलता है। कह रहा है फिर से वो अपने दाहिने मुड़ता है और 100 मीटर चलता है, और अंत में वो बाईं ओर मुड़ता है और 20 मीटर चलता है। बताओ किस दिशा में जा रहा है। अब आपको क्या करना है, आपको पता है कि राइट से लेफ्ट तो कट जाता है, तो आपके पास बचा क्या, राइट ही तो बचा। आपने यहां लिख दिया N E S W N, north से एक बार राइट मुड़ना है, आप किधर जा रहे थे, ईस्ट डायरेक्शन में जा रहे थे। किधर जा रहे थे, ईस्ट डायरेक्शन में। B answer is correct. Walker ने 1.2 सेकंड में उत्तर दिया है। ठीक है भाई, अनुज ने 2 सेकंड में आंसर दिया है, रुद्रा ने 3 सेकंड में। वाह भाई, बहुत खूंखार लोग हो आप लोग। चलो भैया, और कुल 40 लोगों ने सवाल का आंसर दिया है, 40 लोगों ने क्वेश्चन का सही उत्तर दिया है। ठीक है भाई, तो इस क्वेश्चन को सिंपल राइट और लेफ्ट के बेस पे काट के आंसर हम बता सकते थे बड़े आराम से। इसके लिए आपको फिगर बनाने की कोई भी जरूरत नहीं थी। जैसा इस क्वेश्चन, पिछले क्वेश्चन को हमने किया है, अगले क्वेश्चन को आप भी करेंगे इतने ही बेहतरीन तरीके से और इतनी ही जल्दी आपको सवाल का उत्तर देना है। फटाफट बताइए जरा इस क्वेश्चन का आंसर क्या आने वाला है।
करो भाई, इस सवाल का उत्तर क्या आएगा, फटाफट बताओ। हाँ जी, आया आंसर, बताओ क्या इस क्वेश्चन का आंसर आ गया भैया? ए ऑप्शन बहुत सारे लोगों का आ रहा है, बहुत सारे लोगों का बी ऑप्शन भी आ रहा है, तो ए और बी में ही आंसर है, सी डी तक पहुंचे ही नहीं आप। चलो देखते हैं क्या आंसर है इसका। बोला गया एक आदमी साउथ डायरेक्शन में जा रहा है, साउथ डायरेक्शन में जाते हुए 200 मीटर चलता है और उसके बाद अपने दाहिने मुड़ता है और 80 मीटर चलता है। कह रहा है फिर वो अपने दाहिने मुड़ता है और 100 मीटर चलता है, फिर वो अपने बाएं मुड़ता है 50 मीटर चलता है, फिर वो अपने बाएं मुड़ता है 30 मीटर चलता है। ठीक है भाई, यही बोला गया है ना आपके सामने, दो बार राइट दो बार लेफ्ट, राइट से लेफ्ट कटा, राइट से लेफ्ट कटा, आंसर क्या आएगा? साउथ ही आएगा ना। Option number A is the correct answer. Answer क्या आएगा? ऑप्शन नंबर ए आपके क्वेश्चन का सही आंसर है। Option number A will be the correct answer. ठीक है भैया, 86% लोगों ने आंसर दिया। वॉकर, ज्योति, खुशी, योगेंद्र, साई, संदीप, ये टॉप 5 लोग हैं। और कुल आंसर कितने लोगों ने दिया है भाई? 57 लोगों ने सवाल का सही आंसर दिया है। ठीक है भाई, कुल 57 लोगों ने क्वेश्चन का सही आंसर दिया है। और इस सवाल का सही उत्तर क्या था? साउथ था, क्योंकि सारे डायरेक्शन कट गए तो वो जाएगा कौन से डायरेक्शन में, है कि नहीं? तो सेम उसी डायरेक्शन में जा रहा होगा। अब चलो जरा इस क्वेश्चन का आंसर निकालो, इस सवाल का उत्तर निकालने की कोशिश करो। जैसे आप प्राइम डायरेक्शन की मूवमेंट कर सकते हैं, वैसे तो आप सब डायरेक्शन की मूवमेंट भी कर सकते हैं। बोलो, जैसे आप प्राइम डायरेक्शन की मूवमेंट कर सकते हैं वैसे सब डायरेक्शन की। जैसे आपने कहा कि सर नॉर्थ से हम ईस्ट जाते हैं, ईस्ट से साउथ जाते हैं, साउथ से वेस्ट और वेस्ट से नॉर्थ जाते हैं, तो आपने ये N E S W N लिखा। तो ऐसे ही अगर मैं सब डायरेक्शन की बात करूं तो आप क्या कहोगे सर, नॉर्थ ईस्ट से हम किधर जाते हैं? साउथ ईस्ट जाते हैं, साउथ ईस्ट से हम साउथ वेस्ट जाते हैं, साउथ वेस्ट से हम नॉर्थ वेस्ट जाते हैं और नॉर्थ वेस्ट से नॉर्थ ईस्ट जाते हैं। तो ये आपके राइट की मूवमेंट है और ये आपके क्या है, लेफ्ट की मूवमेंट है। जब आप सब डायरेक्शन उप दिशाओं की बात करेंगे तब, ठीक है भाई, जब आपके उप दिशाओं की बात होगी तो नॉर्थ ईस्ट से साउथ ईस्ट, साउथ ईस्ट से साउथ वेस्ट, साउथ वेस्ट से नॉर्थ वेस्ट, नॉर्थ वेस्ट से नॉर्थ ईस्ट। ठीक है, देखो बोला गया एक आदमी नॉर्थ ईस्ट में चलता है, उसके बाद से 80 मीटर चलने के बाद वो अपने दाहिने मुड़ता है, 50 मीटर चलता है, फिर वो अपने बाएं मुड़ता है, 70 मीटर चलता है, फिर वो अपने दाहिने मुड़ता है, 40 मीटर चलता है, फिर वो अपने बाएं मुड़ता है, 20 मीटर चलता है, और फिर वो अपने लेफ्ट मुड़ता है, 20 मीटर चलता है। आपने कहा सर राइट से लेफ्ट गया, राइट से लेफ्ट गया, बचा गया एक बार लेफ्ट। अब आप नॉर्थ ईस्ट से अगर एक बार लेफ्ट में जाएंगे तो किधर आ जाएंगे बाबू? नॉर्थ वेस्ट में आ जाएंगे। तो आपके क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा? ऑप्शन नंबर बी आएगा, North west is the correct answer. बताओ गोली की स्पीड से सवाल सॉल्व हो रहे हैं नहीं हो रहे? फटाफट बताइए। अनीशा, कुणाल, वॉकर, खुशी, योगेंद्र, भारती, नेहा, मानसी, मौसम और राहुल, ये टॉप दस लोग थे और कुल तीस लोगों ने ही इस क्वेश्चन का सही आंसर दिया है। सिर्फ तीस लोगों ने इस सवाल का सही आंसर दिया है। ठीक है, चलो एक क्वेश्चन और कर लेते हैं, एक क्वेश्चन और करते हैं, जरा देखते हैं इस क्वेश्चन का आंसर कितने लोग बता पाते हैं। फटाफट बताओ। ये नॉर्थ वेस्ट है, ये साउथ वेस्ट है, जरा बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या आने वाला है। फटाफट ट्राई करो, इस क्वेश्चन का आंसर क्या आने वाला है, करो भैया ट्राई। बोलिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या आने वाला है, फटाफट बताइए सारे दोस्त। देखो भाई, कह रहा है कि एक आदमी नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन में जा रहा है, नॉर्थ वेस्ट में चलने के बाद वो अस्सी मीटर चलता है और अपने दाहिने मुड़ता है और चालीस मीटर चलता है, फिर वो अपने बाएं मुड़ता है तीस मीटर चलता है, फिर वो अपने बाएं मुड़ता है तीस मीटर चलता है, फिर वो अपने दाहिने मुड़ता है पचास मीटर चलता है और फाइनली वो अपने दाहिने मुड़ता है चालीस मीटर चलता है। पूछा गया कि अब वो कौन सी डायरेक्शन में जा रहा है। ठीक है भाई, अब आपने कहा सर राइट से लेफ्ट गया, राइट से लेफ्ट गया, बचा गया एक बार राइट। आपने अभी तो लिखा था सर कि north east, south east, south west, north west और नॉर्थ ईस्ट, अभी लिखा था आपने। अब नॉर्थ वेस्ट से एक बार राइट मुड़ना है और नॉर्थ वेस्ट से जब एक बार आप राइट मुड़ोगे तो आप जाओगे किधर दोस्तों, नॉर्थ ईस्ट में जाओगे। ऑप्शन नंबर डी इस सवाल का बिल्कुल सटीक उत्तर है, सही उत्तर है। Option number D is the correct answer. 83% लोगों ने आंसर दिया है। आशीष ने दशमलव चार आठ सेकंड में आंसर दिया है। इनकी आंखों को भगवान सलामत रखे हमेशा। वॉकर, खुशी, सोनाक्षी, अनीसा, वैष्णवी, राहुल, ज्योति, आयशा और अंशु, ये टॉप दस लोग हैं। ठीक है भैया, और कुल बावन लोगों ने सवाल का सही आंसर दिया है। ठीक है, क्लियर है? फटाफट बताओ, क्लियर है? तो डायरेक्शन टॉपिक हमने स्टार्ट किया है मेरे प्यारे दोस्तों, और इस डायरेक्शन टॉपिक को हम खत्म करेंगे। बहुत सारे पार्ट है इसमें पढ़ने को, वो एक एक करके हम पढ़ेंगे, अच्छे लेवल के क्वेश्चन करेंगे, इजी लेवल के क्वेश्चन अभी तक आप कर ही रहे हो, लेकिन अगर इसका कॉन्सेप्ट नहीं पता तो इसके लिए भी आप फिगर बनाते अभी तक। ठीक है, तो हमने एक टॉपिक स्टार्ट किया है दोस्तों, direction and distance. Topic start हुआ है क्या, डायरेक्शन एंड डिस्टेंस, और इसका हमने सबसे पहले बेसिक पढ़ा है।
और बेसिक पढ़ने के बाद हमने सिर्फ डायरेक्शन से रिलेटेड सवाल अभी किए हैं, डायरेक्शन से रिलेटेड क्वेश्चन अभी हमने सॉल्व किया है। इसके आगे हम कुछ और बातें पढ़ेंगे, ठीक है। एक बात का और ध्यान रखिएगा कि जब ये क्लास चल रही होगी तो आप सारे दोस्तों को बहुत अच्छे से पता है कि ये यूट्यूब की क्लास है, तो यूट्यूब की क्लास है तो आप अपनी जो है ना, जो आपके अंदर बहुत ज्यादा एनर्जी होती है ना, उस एनर्जी को आप यूट्यूब की क्लास के चैट बॉक्स में आके और उसको खर्च करने की कोशिश करते हैं। सारे दोस्तों को बहुत अच्छे से पता है। तो अगर आप खर्च करेंगे तो वो आपकी एनर्जी है, आप ही बेहतर जानते हैं कि उसको कहाँ खर्च करना चाहिए, एग्जाम के तैयारी में खर्च करना चाहिए या यूट्यूब के चैट बॉक्स में खर्च करना चाहिए, ठीक है। मैं आपके कमेंट, जो जेन्युइन कमेंट है उसको जरूर ले लूंगा, लेकिन अगर आप सोचें कि मैं आपका नाम ले लूं, ये ले लूं, वो ले लूं, भैया बिल्कुल नहीं, सिर्फ पढ़ाने से मतलब रहेगा। तो अगर जेन्युइन आप हैं और पढ़ना चाहते हैं, फ्री में आपको सुविधा मिली है, तो आप इसका लाभ जरूर से जरूर उठाइएगा। आज के लिए हम इतना ही पढ़ेंगे दोस्तों, मिलेंगे आपसे कल की क्लास में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिएगा और हाँ, कैसी लगी क्लास आप ये कमेंट करके जरूर बताइएगा, कमेंट आप करके जरूर बताइएगा, क्लास का फीडबैक देंगे, उसके हिसाब से हम इस क्लास को और भी बेहतर तरीके से आगे लेके चलेंगे। आज के लिए इतना ही, थैंक यू वेरी मच, नमस्कार, जय हिंद।